आप जानते हैं कि नैनीताल के अलावा दिल्ली में भी नीम करोली बाबा का एक अधभुद आश्रम है इसे बिल्डा हनुमान मंदर के नाम से भी जाना जाता है ये मंदर और आश्रम भक्तों के लिए एक चमतकारी और अध्यात मिक्स्थल है आईए इस वीडियो में जानते ह हैं इस मंदर और आश्रम का इतिहास इसकी विशेश्टाए और यहां कैसे पहुंचे है अने की अवनसुत हनुमाने की श्री बाबानी पुर्वरी महराजे की जाता इस्मनिय परंपुजय पिता श्री मता श्री की सदा ही जै अखंड मंडला कारम व्याप्तम येन चराचरम सद्वदम दर्शदम येना तसमई श्री गुरुवे नमा गुरुर भ्रम्मा गुरुर वेश्णों गुरुर देवो महेस्वरा गुरु साक्षात्व भ्रम्मा तसमई श्री गुरुवे नमा वुले श्री अनमान जी महराजे की जाए हम स्री हनमान बिल्डा मंदिर बाबा नीम पुरी आश्रम से मैं पंडिट गुपाल स्वामी सास्री हनमान जी की महलाजी की और पुज्य पिताश्री के आश्रिवार से इस मंदिर का स्री जुगल किशोर बिल्डा जी के दार द्वारा निर्मान कारिया हुआ महाराजी सन 1961 में 1961 में आपके जिस्तान पर आए यह जगेपुरी जंगल वंग शेत्र था तो अभी मैं सिवारी जी को बोलूँगा अंदर से दर्शन कराएं जहां एक गोला कार बना हुआ है महाराज जी ने सन 1961 के अंदर हाँ पर बोला कि खुदाई करो जब वहां खुदाई हुई तो छोटे सरूप वाले हनुमान जी के अभी हम आपको दर्शन कराएंगे वो यहीं से ब्रगट किये थे सन 1961 के अंदर चार दिसंबर 1965 को सर्थकाली घ्रह मंत्री श्री गुल्जारी लाल नंदा जी के दोड़ा इस मंत्री कर सिल्यान नियास हुआ सासरी जी ने इसका उट्गाटन किया और यह पूरा जो मंत्र आप देख रहे हैं कि श्री जुकर किशोर बिल्डा जी ने बनुमाने के बाद में हमारे पुझ्य पिताश्री श्री नायर बाबाबा जी को अंदर्शन कराएं तो इस पूरा मंत्री परिसर अभी हम चाहेंग परजन होता है उसके बाद में बंडारा परशाद की विवस्था रहती है हर मैने के प्रतम रभीवार को यहां पर सुबह 9-11 सरी सुंद्रकान का पार्ट होता है उसके बाद में बंडारा परशाद की विवस्था रहती है मंदिर का समय प्राते का आठ से बारा और साम को चा सभी लाइन मेट्रों से आना चाहें तो कश्मी गेट भी पास में है और सिवी लाइन मेट्रों से पास में हैं अंटा राजी बसंटे के पास कि ली अबिशेक तिवारी की रिपोर्ट